वेल्कम बेक टू खानांसानी का आज मैं आपके लिए बहुत ही फूट लेकर आई हूँ चना और मूंग के स्प्राउट निकालने का तरीका मैं आपको बताऊंगी और मैं कई तरीके बताऊंगी जिससे आप बहुत ही आसानी से बहुत ही जल्दी से सिर्फ एक ही रात में कर लिए चने में प्रोटीन विटामिन और कार्बोहाइटर होते हैं और स्प्राउट चने में इस विटामिन सी बहुत ज्यादा बढ़ जाता है तो आईए बनाना स्टार्ट करते हैं तो इसके लिए मैंने चने और मूंग लिए हैं ये देखिए अरीब से मैं आपको दिख कर लेंगे उसके बाद हम इसमें ऊपर तक पानी भढ़ देंगे तो यहां मैंने इसे वाश कर लिया था और इसे पाँच गंटे के लिए भिगो के रख दिया था ये देखिए मैं आपको करीब से लिखा रही हूं ये फूल गया है ये देखिए मूंग फूल गई है और चन अब अलग अलग बढ़तलों में इसे शिफ्ट कर देंगे तो सबसे पहले मैंने एक होट केस लिया है और इसमें हम चने को शिफ्ट कर देंगे ये देखिए इस तरह से डाल देंगे और चारों तरफ फैला देंगे और इसे हम ढखकर रख देंगे एक रात के लिए इसके बाद एक दूसरा होट केस लेंगे और इसमें मूंग को रख देंगे और इसे भी हम एक रात के लिए ढखके रख देंगे यह देखिए कुछ लोग कपड़े में भी रखते हैं तो ये तर्यकाई म आपको बता रहे हूँ हूं एक बड़ा रुमाल ले लेंगे हम और इसे गीला कर ले और इसको निचोड़के इसमें फैला देंगे और इसलिए मैं 450 आपको मूंग भी और चैना भी तो दोनोंका चीज हैं धाल तरह कम तरह दाल देंगे एक तरफ चानिय और एक तरफ मुंग टाल देंगे कप्ड़े में भी स्प्राउट्स निकाले जा सकते हैं तो अलग लग तरिया दिखाने के लिए मैंने बहुत सारे चनिय और मुंग पहले से भी होके रखे हुए हैं तो इसे भी अब हम ढखकर रख देंगे और इसे भी हम एक रात के लिए ही रखेंगे बहुत अच्छे स्प्राउट निकल के तयार हो जाएंगे और इसमें हम पानी का चीटा मार देंगे हलका सा बहुत जादा नहीं मारना हलका सा चीटा मारना है बस और इसे भी हम ढखकर एक रात के लिए रख देंगे और अगर आप बहुत ज़्यादा तेज ठंड में आप स्पाउट्स निकालना चाते हैं तो उसका तरियकर भी मैं आपको बताती हूँ तो एक scree kenर ले लेंगे हम और इसमें आधा बॉक्स हम, बढ़ लेंगे आटा जो normal आटा होता है झसें हम रोटी बनाते हैं तो यह वहीं आटा है और एक छोटा बॉक्स ले लेंगे उसमें हम यह चने डाल देंगे और छोटे box को बड़े box के अंदर रख देंगे आटे के अंदर चारो तरफ आटे को एक level में कर देंगे ये देखिए इस तरह से और इसके बाद अंदर वाला धक्कन हम लगा देंगे छोटे box का उसके बाद हम बाहर वाला बड़े box का धक्कन लगा देंगे और इसे भी हम एक रात के लिए रख देंगे देखिए बहुत अच्छे और बहुत जल्दी से स्प्राउट निकलेंगे सिर्फ एक रात में बहुत जादा त्रेज ठंड है तो आप ये काम कीजिएगा तो अगले दिन में आपको दिखा रही हूँ 24 गंटे के अंदर ही आटा क्योंकि गर्म होता है तो इसकी गर्माई से इसके स्प्राउट जल्दी निकलते हैं इसको हम उपर नीचे कर लेंगे ये देखिए स्प्राउट कितने लंबे निकले हैं बहुत अच्छे स्प्राउट निकल के तयार हुए हैं सिर्फ एक ही रात में और सरदियों में आप इस तरह से निकाल सकते हैं और ये आटा खराब नहीं है ये बिल्कुल ठीक आटा है इसे रख लीजे इसकी रोटी बनाईएगा तो ये देखिए खरीब से मैं आपको दिखा रही हूँ बहुत अच्छे स्प्राउट्स निकल के तयार हुए है तो आएए दूसरे स्प्राउट्स भी देख लेते हैं जो हमने होट केस में रखे थे तो ये देखिए जो हमने कपड़े में लपेट के रखे थे मूंग और चने हो देख लेते हैं यह देखिए यह भी बहुत अच्छे स्प्राउट्स निकल के तयार हुए है इसको हम मिक्स कर लेंगे पहले यह देखिए बहुत लंबे स्प्राउट्स निकले हैं मूंग भी चेक कर लेते हैं यह देखिए इसको मिक्स कर लेंगे यह देखिए करीब से मैं आपको दिखा रह बिना कपड़े के हमने रखी दी देखिये इसमें भी बहुत अच्छे स्प्राउट्स निकले हैं बलके इसमें और ज्यादा लंबे स्प्राउट्स निकले हैं यह देखिया करीब से मैं आपको दिखा रही हूं तो जरूरी नहीं है कि आप कपड़े में ही लपेट के रखें बिना कपड़े के आप ऐसे ही रख सकते हैं होट केस में ये देखिए कितने लंबे स्प्राउट्स निकल के तयार हुए हैं कपड़े वाले से ज्यादा लंबे ये इसमें निकले हैं और ये देखिए चने के स्प्राउट्स ये भी बहुत लंबे निकल के तयार हुए हैं आपको दिखा रही हूं जो मैथर्ड आपको इजी लगे आप उस तरह से स्प्राउट्स इंका लिए और खाईए यह हेल्दी फूट हमारी बॉड़ी के लिए बहुत ज्यादा जुरूरी है यह स्किन के लिए बालों के लिए हर चीज के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद ह आप इसे बॉयल कर के भी खा सकते हैं और ऐसे भी खा सकते हैं इसकी चाट भी सकती हैं इसकी सालाट भी बन सकता है बहुत विडियो में आपको सालाट बनाने कातरीका भी बताए उनागी आप कई तरह से इसको बना के खा सकते हैं यह बहुत जादा हेल्दी फूड है अगर आपको यह पसंद आई है तो प्लीज को लाइक एंड शेयर किजिए और अगर आप पहली बार मेरे चैनल खाना दुस्तानी पर आये हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लिए बरावरे जो वैल आपको मिल जाएगा तो एक बार फिर मिलूंगी मैं आपसे एक नई रसीपी के साथ अल्ला हाफिस